हमसे हैं आप सभी लोग आपका स्वागत आपके अपने ूट्यूफ चैनल ज्क्षित बैए पिके पे आज पढ़ेंगे ऑ्लम्पिक के बारे में कि oven एजम किसके बारे मैं अतियास के बारे मत पर ओलं पिक में आज तक बारत्य कहई एब भारति टीम का क्या परद्द सुन रहा इसके बारे में म отправлег एथिक्हां तो चलो स्टार्ट करते हैं तो अलम्पिक थे यान कि प्राचिन उलम्पिक थे इन खेलों की सर्वात कब हुई साथ सो छेंटर के हिस्षापूरो कब हुई साथ ओलम्पिया सेर में इनकी सुर्वात हुई ठीक है ना यानि कि इन खेलों में क्या क्या होता था जैसे गुड़ दोड रथ दोड ये इन खेलों में मुख्य तोर पे होते थे और ये खेल है ना हर चार साल बाद होते थे लेकिन 349 इसा पूरव ठीक है ना रोम के राजा रोम के राजा ने इन खेलों पे परतिबंद लगा दिया उनका मानना था कि ये खेल मुर्ति पूजा को बड़ावा देते हैं लेकिन हम बात करें आदूनिक ओलम्पिकी सरवात कब होती है 1896 में होती है और इन खेलों की सरवात का सरे किसको जाता है एक फ्रांस का खेल प्रेमी होते थे बेरन पियर डी कुबर्टिन एक फ्रांस के खेल प्रेमी होते थे उनके परियासों से दुबारा से ओलम्पिक खेलों की सरवात होती है कब 1896 में और ये खेल कहा होते है ये युनान के ये युनान के एथिन सेर में होते हैं कि सेर में होत कि यहाल बाद मत्रह यह ओलम्पिक होते रहे हैं ठीक है ना उसके बाद 189 के बाद कभ वोति है उनकी सो में होते हैं। ओर यह खेल करत니 है स्काрий क्रा Morty डी पेरिस में उचलते हैं। और तो रहाद यह कोण पक्र शर निवास काृजक़ल chased उनकी सथा बारत ये खिलाडियों का कैसा परदर्शन रहा है ठीक है ना तो सबसे पहले 1900 में सबसे पहले जो 1900 में जो फ्रांस में ओलंपिक होते हैं उसमें बारत की तरफ से एक एंगलो इंडियन यानि कि इंग्लैंड के मूल के निवासी नौर्मैन नौर्मैन प्रिच्यार्ड नौर्मैन प्रिच्यार्ड नामक अंगलो इंडियन व्यक्ति ने बाग लिया बारत की तरफ से 1900 के ओलंपिक में और इन्होंने 200 मीटर और 200 मीटर बादा रेस में रज़त पदक हासिल किया ना उसके बाद बारत की टीम ने 1920 में हुए ओलंपिक में अपनी एक टीम बेजी यानि कि पांच सदेशी एक टीम बेजी जिसमें दो कुस्ति के खिलाड़ी थे और दो अथलैटिक्स थे और एक उनका परबंदक था ठीक है उसके बाद जो ओलंपिक हुए 1926 हालैंड या फिर निदरलैंड में ओलंपिक हुए उसमें स से हराके उसके बाद 1932 में ओलंपिक हुए लोंस एंजल यूएसे में और इसमें विबारत की होकी टीम ने क्या जिता गोल्ड मैडल जिता उसके बाद 1936 में ओलंपिक हुए बरलिन जर्मनी में और इसमें विबारत की होकी टीम ने क्या जिता गोल्ड मैडल जिता और इस प के ओलम्पिक है और दिवित्य विश्व युद्ध के कारण हो नहीं पाई जो यह 1940 के ओलम्पिक थे यह जपान में होने थे और 1944 के ओलम्पिक लंदन में ओने थे लेकिन दिवित्य विश्व युद्ध के कारण यह ओलम्पिक हो नहीं पाई ठीक है फिर बात करते हैं 1988 में ओलंपिक हुए लंदन में का हुए लंदन भी हुए और इस ओलंपिक में भी बारत की होकी टीम ने क्या जिता गोल्ड मैडल जिता उसके बाद ओलंपिक हुए 1952 में और इन ओलंपिक में भी बारत की होकी टीम ने क्या जिता गोल्ड जिता और 1952 के जो ओलम्पिक हुए इन में बारत की एकुस्तिक के खिलाडी ने क्या जीता ब्रोंज मैडल जीता उसके बाद 1956 में जो ओलम्पिक हुए इसमें भी बारत की टीम ने क्या जीता गोल्ड मैडल जीता और इस परकार बारत की होकी टीम ने लगातार 6 गोल्ड मैडल जीतन का विसो किर्तिमान स्तापित कर दिया कुछ बारत की बुद्दी जी बोलता है कि बारत का राश्टेखर यह होकी ही होना चाहिए क्योंकि आज बारत की किर्केट टीम के पास हर तरह की स्वीदा हर तरह की फैसलीटी है यहां तक कि बारत के किर्केट खिलाडियों का पीने का पाने विदेश से आता है और एक वो टीम थी होकी टीम जो 1928 में जब वो मैदान में खेलने उत्री तो नंगे पाँ उत्री थी 1932 के ओलमपिक में बाग लेने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे उन्होंने चंदाई कठा किया प्रदर्शनी मैच खेल खेल के उन्होंने राजगरानों से पैसा लिया कुछ ऐसे भी खिला डिया थे जिन्होंने करजा लेकर ओलंपिक में बाग लिया और 1936 में जो ओलंपिक हुए जर्मनी में उनमें बड़ी मुश्किल से जा पाए और इतनी कठनाईयों का सामना करते भी उन्होंने लगातार तीन और फिर लगातार तीन यानि कि टोटल लगात प्रक्तियों का सामना करते हुए भी जो टीम यानि कि जो खेल मतलों लगातार छे गोल्ड मैडल जीत सकती है तो उससे महान कुछ नहीं हो सकता इसलिए बारत का राष्टे के होकी ही होना चाहिए उसके बाद उलंपिक हुए 1960 में ओलंपिक यह ओलंपिक हुए रोम में कहां बारत के दावक मिलखा सिंग ने विबाग लिया था और फाइनल रेस तक पहुँचने वाले वे पहले दावक थे लेकिन उन्होंने फाइनल रेस में चोथा स्थान हासिल किया और वो पदक से चूग गए उसके बाद 1904 में जो ओलंपिक होते हैं उसमें बारत की होकी टीम फिर गोल्ड मैडल हासिल किया इसके बाद ओलंपिक हुए 1968 में 1968 में 1968 के ओलंपिक में बारत की होकी टीम ने ब्रोंज मैडल हासिल किया फिर 1922 में जो ओलंपिक हुए इनमें भी बारत की होकी टीम ने ब्रोंज मैडल हासिल किया उसके बाद बारत की होकी टीम ने आखरी बा जो मास्को रूस की राज़दानी मास्को में जो उलम्पिक हुए उसमें उन्होंने गोल्ड मैडल हासिल किया और 1980 से लेकर 2021 तक याने कि 14 साल में बारत की हवकी टीम ने अभी तक कोई भी पदक नहीं जीता उसके बाद 1984 में जो उलम्पिक होते हैं उसमें बारत की पीटी उसा ने दावक के तोर पर बाग लिया और वो भी फाइनल रेस में चोथे स्थान पर रही और वो भी मतलब दावक के तोर पर या अथलाटिक्स के तोर पर पदक जीतने से चूग गई उसके बाद 1996 में जो उलम्पिक होते हैं उस उलम्पिक में बारत की टैनिस की टीम ने क्या जीता तैनिस में काश्य पदक जीता उसके बाद जो उलम्पिक हुए दोजार में ये उलम्पिक हुए था है सिडनी में और इस उलम्पिक में बारत की बारत ओलन में करणम मलेशवरी ने मतलब कांशे पदक जितकर विस्व कृटिमान स्थाफित कर दिया मतलब बारत की तरफ से किसी माल्यया दोर्डा जिता गया पहला पदक था यानि कि करणौ मलेसaltet वरी ने बाहरत ओलन में कॼो सा पदक जीत क्या जिता एक रजत पदक उसके बाद 2008 में ओलंपिक होते हैं चाइना बीजिंग में और इस ओलंपिक में बारत ने तीन पदक जीते एक निशान ने बाजी में सवन पदक जीता और एक कुस्ती और एक मुखे बाजी में दो ब्रॉंज मैडल हासिल किए इसके बाद ओलंपिक हुए 2012 में लंदन में कहां पे हुए लंदन में और इन में बारत की टीम ने कुल शे पदक जीते तीन रजत और तीन काश्य पदक जीते उसके बाद 2006 में ओलंपिक हुए रियो दी ब्रेजिल की राजदाननी में और इसमें बार्त की टीम ने सिर्फ दो पदक जीत पाई एक रजत पदक और एक कांस्या पदक और यह रजत पदक था यह बैडमिंटन में पीवी संदु ने जीता और यह कांस्या पदक था कुस्ती में सक्सी मलिक द्वारा जीता गया था ठीक और होक्की के बाद यदि कोई खेल है जिसमें बारतने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं वो कौन सा कुस्ती है कुस्ती है उसके बाद जो ओलम्पिक ओने थे वो ओने थे 2020 में तोक्यो जपान में लेकिन करोना महामारी की वज़े से यह स्थगित होगे और अब यह ओलम्पिक होगे 2021 में कब होगे 2021 में अब बात करते हैं ओलम्पिक 2021 की कब है ओलम्पिक 2021 की जो ओलम्पिक 2021 है इनकी सुरुवात 23 जुलाई 2021 से 8 अगस्त 2021 तक होगा ठीक है ना और ओलम्पिक 2021 में बार्थ की तरफ से 144 खिलाडियों का दल बाग लेगा यानि कि इतने खिलाडी बार्थ की तरफ से पाटिस्पेट करेंगे 124 और हैरान करने वारी बात है इतनी चोटी सी स्टेट से कितने खिला डे जाते हैं 39 खिला डे जाते हैं हर्याना का बारत में चेतर फल की दृष्टी से कौन सा स्थान है बिसुआ और जनसंख्या की दृष्टी से कौन सा स्थान है अठारवा और सबसे ताजू करने वाड़ी बात है इतनी चोटी सी पैलवान ञाएंगे, यानि कि कुष्टी के कितने प्लेयर जाएंगे, छे पैलवान जाएंगे, प्रियों कि छे कहां से हरियाणा से हैं, तो अमारी जो होकी जो अमारी स्टेट है, स्टेट गुवर्मेंट है, उनको अपने खेल पोल्शी में चेंज करना चाहिए या फिर सुधार करना चाहिए ताकि ज्यादा से ज्यादा ही हुआ इन खेलों की तरफ अट्रेक्ट हो और ज्यादा से ज्यादा मैडल जीत के लाए और आप सभी से अनुरोध है कि बारत की टीम के लिए दुआ करे खासकर होकी क लिए जिसने एक ट्याड़ी साल से अभी तक कोई पदक नहीं जीता है ठीक है ना ताकि वो मैडल जीत के लाए और इसके बाद जो ओलंपिक होने हैं कब होगे दोजार चोबिस में और यह ओलंपिक कहां पे होगे फ्रांस में होगे ठीक है उसके बाद दोजार अठाइस मे जो ओलंपिक होगे यह युएस से में होगे लॉंस एंजल में और बारत की चाह है कि दोजार बतिस के ओलंपिक कहां पे हो बारत में हो सोचने वाली बात है इतना बड़ा देश में आज तक ओलंपिक का आयजन नहीं कर पाया यह भी हमारी नाकामी ही है तो दिलने बाद दो